क्रिसी बिल के विरोध में आज 49 दिन करहिया मंडी धर्ना इस्थल पर ही एक बच्ची ने अपना जन्न दिन मनाया धर्ने वेठे किसानों का कहना है कि कोई भी उस्सा होगा या ववाही कारकरम होगा यहीं होगा हम यहां से किसी भी कीमत में हटने वाले नहीं हैं यह अन्य दाता की लड़ाई है और हम अपने हक के लिए लड़ रहे हैं हम किसानों का पूरा परिवार हमारे साथ है अभी तक कई बच्चीों के जन्न दिन यहां मनाय जा चुके हैं और आगे भी सारे करकम इसी करीके से यहीं पर संचालित होंगे संयुक्त किसान मोर्चा से सिव सिंग एड़ोकेट ने कहा है कि हम अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं सरकार अत्याचार करने से बाज नहीं आ रही है लेकिन हम अन्य दाता अपनी लड़ाई जारी रखेंगे जट तक हमारी मांगे पूरी नहीं हो जाती आज एक बच्ची के जन दिन के अफशार पर धर्ना इसतर पढ़ी के काटकर अपना जन दिन मनाया एवं लंगर भी आयोजित किया गया आने वाले जो भी वह वाहित कारक्रम हैं वह भी यहीं संपन्न कराए जाएंगे प्रस्तु थे संगठन के पदाधिकारी एडवोकेट सिव सिंग से जनकारी के अंसर ये आज 49 दिन है और लगातार ये यहां लंगर चल ला किसानों का और किसान अंदाता पूरी तरह से किसान बिल के विरोध में कडाई से जो है अंदोलन चला रहा है और वो पीछे हटने वाला नहीं है यहां रीवा में हम लोगों ने तैं किया है से जो भी साधी बिया होगा और बच्चों का जन्म दिन होगा जो भी उस्सो होगा जो किसान इस अंदोलन में लगा हुआ है राद दिन वो यहीं पर सारे जस्न मनाएगा हम लोग आज बिहारी लाल जी के बच्ची का जन्म दिन यहां मनाएगा पूर में भाई अफसेग जी के बच्ची का यहां जन्म दिन मनाएगा रो आगे जो उस्सार आएंगे साधी ब्या भी होगा तो साधी ब्या के भी प्रोग्राम यहां होगे और हम लोग तब तक नही हटेंगे जब तक ये बिल वापस नहीं होगा